नमस्कार, Mera Farmhouse में आपका स्वागत है। काफ़ी समय से आप लोगों के लिए ट्रैक्टर की तुलना का वीडियो बना रहे हैं और इस समय आप लोग सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर लेने में कंफ्यूज होते हैं कि कौन सा लेना बेस्ट रहेगा। तो बस आज हम बात करते हैं महिंद्रा यूवो 575D और जॉन डियर पचास सैंतालीस के नए पावर प्रो ट्रैक्टर की तुलना। आगे हम इस वीडियो में जानेंगे दोनों ट्रैक्टर में क्या-क्या समानता है और कौन सा फीचर कौन से ट्रैक्टर पे भारी पड़ता है। चलिए शुरू करते हैं। जहां महिंद्रा का 575 डी आता है 45 एचपी और 4 सिलेंडर के साथ, तो जॉन डियर का नया 5045 डी आता है 46 एचपी और 3 सिलेंडर के साथ। बात करें तो यह दोनों ही ट्रैक्टर आते हैं पावर स्टीयरिंग और तेल में डूबे ब्रेक और सिंगल और डुअल क्लच के ऑप्शन के साथ। अगर इनके एयर क्लीनर की बात की जाए तो दोनों ही ट्रैक्टर में ड्राई इतना ही नहीं, दोनों ट्रैक्टर में डुअल क्लच का ऑप्शन भी दिया गया है। यहाँ तक कि दोनों के डीजल टैंक में भी 60 लीटर डीजल आता है। हाँ, दोनों के बनावट में ज़रूर अंतर है, वह हम आगे जानेंगे एक जैसे फीचर की बात करने के बाद। अब बात करते हैं ऐसे फीचर की जो दोनों में अलग-अलग है। अधिकतम फॉरवर्ड स्पीड में 30.6 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड ली गई है, 30.92 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड दी गई है। मतलब दोनों में ना के बराबर ही अंतर है। स्पीड 13.43 किलोमीटर प्रति घंटा है, वहीं 575 की रिवर्स स्पीड केवल 11.2 किलोमीटर प्रति घंटा ही है। तो 575 में 12 अगली और 3 पिछली स्पीड दी गई है। 5045 डी पावर प्रो इसमें 8 अगली और 4 पिछली स्पीड के साथ दी गई है। मशीनों को लेकर एक असमंजस रहता है कि कौन सा ट्रैक्टर क्या चला पाएगा, तो यह भी जान लेते हैं। यह दोनों ही ट्रैक्टर रोटावेटर, पोटैटो प्लांट आसानी से चला सकते हैं। MahindraYUVO575DI ट्रैक्टर की कीमत लगभग सात लाख तीस हज़ार के आसपास है और 5045 की पावर प्रो की कीमत सात लाख साठ हज़ार से सात लाख पचहत्तर हज़ार के बीच है। MahindraYUVO575DI महिंद्रा का सबसे प्रीमियम मॉडल है। आपको क्या लगता है MahindraYUVO575DI और 5045 की पावर प्रो मैक्स में से कौन सा ट्रैक्टर बेहतर है? और आगे आप इन ट्रैक्टर की तुलना देखना चाहते हैं हमें कमेंट करके बताएं आप, और आप हमारे पेज पर और भी ट्रैक्टर की वीडियो देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।